लिस्किप अपिए हलो गाइस, आइम बैड़ी 2016 की मूवी, दा बॉइ सुपर हॉरर बेस्ट मूवी है इस मूवी की IMD रेटिंग 6 आउट आफ आफ तेन है और इसे 83% गूगल यूजर ने लाइक किया है इसे डिरेक्ट किया है विलियम प्रेंट बैल है देन, एक्स्प्लें मूवी रानी की स्टार्टिंग में हमें एक कार दिखाई जाती है जिसमें एक लड़की जिसका नाम ग्रेटा है एक्च्वल में ग्रेटा अमेरिका की थी नैनी के जॉब के लिए यूके आई है इल शेयर फैमिली के यहां जॉब पर आई थी जो सहर के अमीर व्यक्ति है ग्रेटा घर के अंदर जाती है और उसके निदर घर पर पड़ती है दूसरे सीन में हम देखते हैं ग्रेटा अचानक डर जाती है यहां एक व्यक्ति जिसका नाम मेलकम है जो की इस घर का वीक्ली सप्लायर बॉय है मेलकम बहुत फ़नी बंदा था जो पहले मुलाकात में ही ग्रेटा से फ्लैट कर रहा था फिर ग्रेटा की मुलाकात हील शेयर से होती है जो बताते हैं कि ग्रेटा को उनके बेटे प्रहम का खयाल रखना है ग्रेटा यहां पर आश्चर में पढ़ जाती है जिसको हील शेयर बेटा कहकर बुला रहे थे असल में वो एक डॉल था वो लोग डॉल के साथ ऐसे पेश आ रहे थे जैसे वो जीता जाकता आदमी हो उस शाम को हील शेयर ग्रेटा को बताती है कि ब्रहम को ग्रेटा पसंद है तुम पहली नैनी हो जिसे ब्रहम ने पसंद किया था असल में हील शेयर कुछ दिनों के लिए टाउन से बाहर जा रहे थी इसलिए वो चाहते थे कि टाउन से बाहर जाने के बाद ग्रेटा प्रहम का ख्याल रखना सके हील शेयर जानने से पहले कुछ रूल बताते हैं जो बहुत अजीब होते हैं जैसे प्राहम को रोज मॉर्निंग में तेज आवाज में उठाना, बाद में ड्रैस चेंज करना, स्टोरी सुनाना होगा, वो भी उंची आवाज में, ग्रेटा को म्यूजिक भी तेज साउन में बजाना होगा, खाने को कभी पहार नहीं फिकना है, उसे फ्रेजर में स्टोर क पर दोज तरना है, उनके जाने के बाद, ग्रेटा रूल फॉलो नहीं करती, वो अपनी सिस्टर से लैनलाइन फोन से बात करती है, जहां पता चलता है, ग्रेटा का एक्स बॉर्फरेंट, जिसका नाम कोल था, सिस्टर बताती है, कोल कोट के रूल भी नहीं मानता, रात में ग्रेटा कुछ डर जाती है, रात को सोते समय ग्रेटा को कुछ आठ होती है, रूम में आकर देखती है, तो ब्रहम की आखों से आशू आ रहे है, पिर छट पर देखती है, तो सीलिंग से पानी तपक रहा था, अगले दिन मैलकम आता है, और सैलरी देता है, ग्रेटा ब्रह जाता है आठ साल पहले घर में आग लग गई थी जिसमें वो मर गया था अगले सीलिंड में हम देखते हैं ग्रेटा प्रेस चेक कर रही है पार्टी में जाने के लिए क्योंकि मैलकम ग्रेटा को कॉफी पर ले जाना चाहता था ग्रेटा नहाने जाती है जब वो नहा रही होती है कोई उसके कपड़े और चैन चूरी कर लेता है कपड़े खोस्ते खोस्ते वो देखती है सीड़ी नीचे है वह उपर चली जाती है वहाँ पर वो पस जाती है मैलकम आ जाता है वो बहुत आवाज लगाता है पर मैं मैलकम की आवाज नहीं सुन पाती फिर मैलकम महां से चला जाता है एक बार ग्रेटा और मैलकम उल खेल रही होते हैं तो ग्रेटा प्रहम की सच्चाई मुष्टी है मेलकम बताता है एक बार अचानक घर आया था तो सराप के नशी में हील शेरनिम उसे कहा था कि प्रहाम बहुत सैथान है ग्रेटा एक कमरे में जाकर देखती है प्रहाम अपनी जगह बार बार बदल लेता है उसे डर लगने लगता है ग्रेटा कमरे में चली जाती है कुछ दिर बात कमरे में बाहर एक आहट आती है तो बाहर खाना होता है अगले सीन में लोग एक लेटर लिखकर रिवर में जान दी देते है लेटर में अजीब बातیں लिखी थी ग्रेटा अब रूल को फॉलो करने लगती है स्टोरी सुनाती है ग्रहम का खयाल अच्छे से रखने लगती है मैलकम के साथ घूमना भी बंद कर देती है फिर एक हाथसा होता है ग्रेटा ग्रहम को खाना खिलाती है फिर रहम अपनी जगह बदल लेता है ग्रेटा ये बात मैलकम को बदाती है ब्राहम को रखकर चौक से निशान लगाती है ब्राहम को दूसरी कमरे में जाकर नौक करती है ब्राहम की जगह बदल गई होती है देखकर दोनों शौक हो जाते है मैलकम बोलता है ग्राहम में एक सैतानी आत्मा हो सकती है घूम रहे होते है वहां Greta past life के बारे में बताती है कि कोल की misbehave के कारण ही वो यहाँ पर अच्छा मैसूस करती है दूसरे सीन में रात को ब्रहम को सुलाती है Greta Greta का इंतजार मैलकम कर रहा होता है जब वो intimate होना सुरू होते हैं तो ऐसा लगता है जैसे कोई बहार से सब देख रहा है आहट पर दौनों नीचे आकर देखते हैं तो म्यूजिक जोर से बज रहा है फिर मैलकम Greta को घर से चलने को कहता है वो कहता है कि एक बात मैंने तुम से छुपाई थी एक लड़की एमी यहाँ पर खेलने आती थी एक पर ब्रहम का बथडे था वो उसकी दोस्त यहाँ पर आई थी जो फिर वापस घर नहीं लोटी कुछ दिनों बाद उसका सब जंगल में मिला वो भी उसका सर कुछला हुआ था जब पुलिस ब्रहम से पूचताच करने आई जब तक घर आग से जल चुगा था हील शेयर किसी तरीके से आग से बच गए थे यह सब बात ब्रहम सुन रहा था अगले सीन में कोल्ड ग्रेटा से मिलता है कोल्ड ग्रेटा से पूचता है मैलकम कौन है कोल्ड रेटन की दो टिकेट लाया था वो ग्रेटा को ले जाना चाहता था ग्रेटा रहम से हेल्प मांगती है जब सब सो रहे होते हैं то कोल के माथे पर खून गिरता है कोल दर जाता है ग्रेटा से पूसता है ये get out, तुमने लिखा है ग्रेटा डॉल की तरफ इशारा करती है कि शायद डॉल ने लिखा होगा डॉल को छीनने के लिए कोल ग्रेटा की पीछे भागता है और यह सब मैलकम घर के बाहर सुनकर घर के अंदर आ जाता है कोल डॉल छीनकर डॉल को पटक कर तोड़ देता है फिर पूरी कमरे में सन्नाटा चा जाता है सब ढर जाते हैं कुछ दिर बाद कोल मिरर के पास कान लगाने वाला होता है अचालनक मिरर तोड़ते हुए फई बाहर वो आवाज लगाने लगता है फिर मैलकम और प्राहम की लड़ाई होने लगती है यही होता है असली प्राहम जो गुस्से में कोल को मार मार कर उसकी जान ले लेता है आप कंफूज हो गए होंगी डोन्ट वरी मैं वीडियो के एंड में सब समझा दूँगा ब्राहम कोल को मारने के बाद गरेता और वैलकम के पीछे तोड़ता है यह दोनों उससे बचने के लिए यहां वहां भागते हैं सारे दोर, विंडो, लॉक थे फिर ये खोफिया रूम में पहुच जाते हैं जो दिवार के अंदर था जो ये रूम ब्राहम का था ब्राहम ने रूम में डॉल बनाया था जिसे ब्राहम ने गरेटा की ट्रेस और च्वैलरी पहना रखी थी यहां पर गरेटा को लैटर मिलता है हील शेर का उसमें लिखा रहता है कि गरेटा को इसलिए छोड़ गए हैं कि गरेटा ब्राहम की मीटिंग पार्टनर पन सकी फिर ब्राहम इनके पीछे आता है और बुरी तरीके से मैलकम को मारने लगता है फिर गरेटा को बाहर का रास्ता मिल जाता है गरेटा बाहर भाग जाते है वो गरेटा को धमकी देता है कि अगर तुम नहीं आएं तो मैं मैलकम को मार दूंगा फिर Greta वापस आ जाती है Greta says I am come only for you Greta को आइडिया आता है वो रूल की बात करते हुए ब्राम को तेज आवाज में सौनी के लिए बुलती है ब्राम, Greta बात सुनकर सौने जाता है सौनी से पहले Greta से ब्राम गुड़नाइट किस मांगता है इससे पहले की ब्राम, Greta को किस कर पाता Greta в्राम के पेट में स्क्रू ड्राइवर मार दिती है ब्राम, Greta का दक्का मार दिता है दोनों की लडाई होने लगती है वो ब्राम को घायल कर भाग जाती है फिर सीन में दिखाए जाता है प्रहाम को जो डॉल को सेट कर रहा है मतलब सेकंड पार्ट जरूर बनेगा यह मूवी एंड हो जाते है